हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel today exam review में। तो देखिए दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम होगा, आज आपका 21 मार्च को इंडियन नेवी का जो ट्रेड्समैन का एग्जाम चल रहा है, उसमें Second Shift का जो आपका एग्जाम है वो समाप्त हो चुका है। तो Second Shift में Indian Navy Tradesman में जो 21 मार्च में आपके जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं Second Shift के, वो सभी क्वेश्चन अपने डिस्कस करेंगे। सभी क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट सही व सटीक उत्तर के साथ हैं। तो फटाफट से पहले तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ में वीडियो को सभी दोस्तों तक पहुँचाने के लिए शेयर भी कर देना। और ऐसी नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके पास वाले नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, फर्स्ट क्वेश्चन आपसे आज पूछा गया Second Shift में कि विश्व व्यापार संगठन W T O, world trade organisation की जो स्थापना है ना, वो कब हुई थी। देखिए डब्ल्यू टी ओ की जो स्थापना है ये 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी। तो अगर आपने 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे इस क्वेश्चन का आंसर किया है तो ये आंसर आपका बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट आपसे Second Shift में क्वेश्चन पूछा गया था कि हम्पी को यूनेस्को की किस सूची में कब शामिल किया गया। देखिए हम्पी को यूनेस्को की सूची में शामिल कब किया गया, ये क्वेश्चन आया था। तो ये किया गया था 2017 में। अगर आपने भी 2017 किया है तो आपका आंसर बिल्कुल राइट होगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया Second Shift में कि आयुष्मान भारत योजना सबसे पहले किस राज्य में प्रारंभ की गई थी। देखिए जो आयुष्मान भारत योजना है ये दोस्तों सबसे पहले जो है ना झारखंड राज्य में आरंभ की गई थी। तो आंसर इस क्वेश्चन का था झारखंड। नेक्स्ट आपसे Second Shift में क्वेश्चन पूछा गया था कि 5 मार्च 2020 को किस देश ने सार्वजनिक यातायात को निःशुल्क कर दिया था। देखिए 5 मार्च 2020 को जो है ना लक्समबर्ग जो, लक्समबर्ग जो देश है ना, इसने क्या किया, सार्वजनिक यातायात को निःशुल्क कर दिया। तो यहाँ पे अगर आपने आंसर किया है लक्समबर्ग को तो आपका आंसर बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया, भारत के संविधान में किस अनुच्छेद में अवसर की समानता का वर्णन मिलता है। देखिए भारत के संविधान के आर्टिकल 16 अनुच्छेद 16 में जो है ना अवसर की समानता का वर्णन किया गया है। तो अगर आपने आंसर किया है अनुच्छेद 16 तो ये क्वेश्चन आपका बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट आपसे Second Shift का क्वेश्चन पूछा गया कि वर्ल्ड वाइड वेब के आविष्कारक कौन है। देखिए ट्रिपल डब्ल्यू जिसे हम वर्ल्ड वाइड वेब बोलते हैं, इसके आविष्कारक हैं टिम बर्नर्स ली। तो अगर आपने आंसर किया है टिम बर्नर्स ली तो ये क्वेश्चन आपका बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट आपसे Second Shift में क्वेश्चन पूछा गया कि ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कौन सी है। दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की राजधानी पूछी है तो कैनबेरा जो है ना ये ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है। अगर आपने भी कैनबेरा किया है इस क्वेश्चन में तो आपका आंसर बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया था Second Shift में, लिटमस पेपर को निम्न में से किससे बनाया जाता है। देखिए जो लिटमस पेपर होता है इसे हम लाइकेन से बनाते हैं। तो लाइकन अगर आपने आंसर किया है ना तो आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा।
नेक्स्ट एक क्वेश्चन आया था कि निम्नलिखित में से कौन सा आईएनएस युद्ध पोत को हाल ही में भारतीय जल सेना में शामिल किया गया है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आने वाले शिफ्ट में भी पूछा जा सकता है ये क्वेश्चन। देखिए आईएनएस खंडेरी को जो है ना, आईएनएस युद्धपोत को हाल ही में भारतीय जल सेना ने शामिल किया है आईएनएस खंडेरी को, तो आंसर था आईएनएस खंडेरी। नेक्स्ट आपसे सेकंड शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया है, पौधों में जो फोटो फोटोसिंथेसिस की जो प्रक्रिया है उसको करने के लिए कौन सी गैस की आवश्यकता होती है? देखिए पौधों में फोटो फोटोसिंथेसिस की जो प्रक्रिया है इसे करने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड CO2 की आवश्यकता होती है। तो अगर आपने CO2 किया है तो आपका आंसर बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया था सेकंड शिफ्ट में, 2020 में प्रेस फ्रीडम प्राइज किसने जीता? 2020 में प्रेस फ्रीडम का जो प्राइज है ये शाहिद उल आलम ने जीता। तो यहाँ पे आंसर जिन्होंने भी शाहिद उल आलम किया है बिल्कुल आपका आंसर राइट होगा। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया था सेकंड शिफ्ट में आज, स्वराज पार्टी का गठन कब हुआ था? बात करें स्वराज पार्टी के गठन की तो इसका गठन हुआ था वर्ष 1923 में। तो जिन्होंने भी आज के इस पेपर में 1923 इस क्वेश्चन का आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया सेकंड शिफ्ट में आज कि स्टैचू ऑफ यूनिटी किस राज्य में स्थित है? देखिए स्टैचू ऑफ यूनिटी ये सरदार वल्लभ भाई जी की जो है ना स्टैचू है और ये आपका गुजरात राज्य में स्थित है और सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को लौह पुरुष के नाम से भी जाना जाता है। तो आंसर अगर आपने गुजरात किया इस क्वेश्चन का तो आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट था। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि किस अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज्य की मांग की थी? देखिए वह अधिवेशन जिसमें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज्य की मांग की थी वो था लाहौर अधिवेशन, जो कि उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे जो पूछा गया आज के सेकंड शिफ्ट में, सोवियत संघ ने स्वतंत्रता की घोषणा करने वाला पहला देश कौन सा था? देखिए सोवियत संघ से स्वतंत्रता की घोषणा करने वाला जो पहला देश था वो था रशिया और व्लादिमीर पुतिन यहाँ के वर्तमान में राष्ट्रपति हैं। ठीक है, रूबल यहाँ की मुद्रा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे जो पूछा गया था, महिलाओं के लिए आरक्षण किस चुनाव में प्रदान किया गया है? देखिए महिलाओं के लिए जो आरक्षण है ना ये दोस्तों प्रदान किया जाता है पंचायतों के चुनाव में। तो जिन्होंने भी सेकंड शिफ्ट के इस क्वेश्चन में पंचायतों का चुनाव आंसर किया है आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट था। नेक्स्ट आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया कि जलियांवाला बाग किस राज्य में स्थित था? देखिए जलियांवाला बाग हत्याकांड जो कि अप्रैल 1919 में हुआ था और ये आपका अमृतसर में हुआ था। तो अमृतसर पंजाब यहाँ पे जो भी आंसर दिए हैं उनका आंसर बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया आज कि अरब खाड़ी देशों का पहला कोयला आधारित जो पावर प्लांट है ये कहाँ पर विकसित किया जा रहा है? अरब खाड़ी देशों का जो पहला कोयला आधारित पावर प्लांट है ये आपका दुबई में विकसित किया जा रहा है। तो जो भी आंसर दुबई दिए हैं उनका आंसर राइट होगा। नेक्स्ट आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया सेकंड शिफ्ट में कि भारत के किस केंद्र शासित प्रदेश ने 31 अक्टूबर को अपना पहला स्थापना दिवस मनाया? देखिए, भारत का जो केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख है ना, लद्दाख ने 31 अक्टूबर को अपना पहला स्थापना दिवस मनाया है। तो जो जिन्होंने भी आंसर लद्दाख किया है उनका आंसर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया सेकंड शिफ्ट में कि थ्री सेकेंड्स किस खेल से संबंधित है। बात करें थ्री सेकेंड्स की तो ये संबंध रखता है बास्केटबॉल खेल से। तो जो भी आंसर बास्केटबॉल किए हैं इस क्वेश्चन का, उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया था, लोकसभा का उम्मीदवार होने के लिए जो अल्पतम उम्र है वो कितनी होनी चाहिए? लोकसभा का उम्मीदवार होने के लिए जो अल्पतम उम्र है वो 25 वर्ष होनी चाहिए। ठीक है, तो 25 वर्ष जिन्होंने भी आंसर दिया है उनका आंसर राइट था। नेक्स्ट आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया सेकंड शिफ्ट में, शरीर का तापक्रम कहाँ पर नियंत्रित होता है? जो शरीर का तापक्रम है ये हाइपोथैलेमस में नियंत्रित होता है। तो जिन्होंने भी आंसर हाइपोथैलेमस किया है इस क्वेश्चन में आपका आंसर बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे जो पूछा गया, कोरोना वायरस के कारण लॉकडाउन करने वाला पहला राज्य कौन था? कोरोना वायरस के कारण लॉकडाउन करने वाला जो फर्स्ट जो स्टेट था वो था राजस्थान। अशोक गहलोत यहाँ के सीएम है वर्तमान में, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे राजस्थान जिन्होंने भी आंसर दिया इस क्वेश्चन में उनका आंसर राइट होगा। नेक्स्ट आपसे जो सेकंड शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया, उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाने वाली काल्पनिक रेखा क्या कहलाती है? उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाने वाली जो काल्पनिक रेखा है इसे हम देशांतर रेखा बोलते हैं। तो जो भी आंसर देशांतर रेखा दिए हैं उनका आंसर बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया सेकंड शिफ्ट में, 6 मार्च 2020 को नमस्ते ओरछा महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया? 6 मार्च 2020 को नमस्ते ओरछा जो महोत्सव है ये आपका मध्य प्रदेश में आयोजित हुआ था। भोपाल यहाँ की कैपिटल है, ध्यान रखिएगा। तो ये थे दोस्तों क्वेश्चन जो आपके Indian Navy Tradesman का जो आपका 21 मार्च को Second Shift का पेपर हुआ है उसमें पूछे गए थे। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने सभी फ्रेंड्स तक वीडियो को पहुँचाने के लिए वीडियो को शेयर भी कर देना और आगे और एनालिसिस देखने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा।